हलो माई डियो फामिली क्या हाल चाले भाई सबको 24 मार्च शाम के साथ बच चुके है और आपका भाई आ चुका है सबसे पहले तो आप सबको जैस्टेक फामिली की तरब से होले की बहुत बहुत शुक्कामना है और एक बाद कल शाम को जैस्टेक प्लस के उपर टोटो का एक बहुत खतरनाक वाला वीडियो आजो का है नाम है हरामी दोस्त पाट टू मैं आपको लिख के गैरंटी देता हूँ कि आपकी लाइफ में ऐसा एक दोस्त तो जरूर से होगा वो वीडियो देखने के बाद कमेंट्स के अंदर उसका नाम बता सको तो ठीक है बाकि उसको ये वीडियो जरूर से शेयर करना था कि उसको पता चले कि हम क्या कहना चाते थे आज का अपने आपीसोड नमबर है 225 तो चलो शुरू करते हैं वाज की अमारी सबसे पहली अपनेट आ रही है रितिक रोशन और जुनियर एंटी आर की मूवी वार 2 से जहां हमने आपको पहले भी बताया था कि करन्टली वार 2 के शूट्स चल रहे है और रितिक रोशन भी शूटिंग का पार्ट है तो अब ये खबर आ रही है कि देवरा के गोवा शेड्यूल के बाद जुनियर एंटी आर भी नेक्स्ट मंथ यानि कि अपरेल के अंदर वार 2 के शूट्स को जॉइन कर लेंगे और अगले 100 दिन तक जुनियर एंटी आर वार 2 के शूट्स में ही बीजी रहेंगे साथी वार 2 से ये भी न्यूज आ रही है कि अयान मुकरजी और आदिते चोपरा ने प्रीतम को अप्रोच किया है वार 2 के म्यूजिक आलबम के लिए अलागी मुवी को रिलीज होने में अभी 1.5 साल का वक्त बाकी है तो काफी लंबा वेट करना पड़ेगा हमें मुवी देखने के लिए अगली खबर आ रही है रॉकिंग स्टार यश और डिरेक्टर गीतु महंदास की मुवी टॉक्सिक से जहां मुवी से बहुत से रूमर्स आ रहे हैं कि मुवी में करीना कपुर को कास्ट किया गया है उसके बाद कुछ लोगों ने रिपोर्ट किया कि साय पललवी और शूती हसन भी मुवी का हिस्सा है इतने सारे रूमर्स और फेक न्यूस को देखकर मुवी के प्रोडूसर्स ने एक स्टेटमेंट दिया है जिसमें उन्होंने कहा कि मुवी की कास्टिंग के अराउंड काफे मिसिन्फरमेशन और थियरीस चल रही है उन्होंने ये भी कहा कि मुवी को लेकर ओडियन्स के एकसायटमेंट वो समझते है बाई लेकिन इस समय लोग किसी भी रूमर पर बिलीव ना करें इसी के साथ उन्होंने ये भी कहा कि मुवी की कास्टिंग प्रोसेस कंप्लीट होने वाली है बहुत जल्द नेक्स्ट अप्डेट है टाइगर शॉफ की नेक्स्ट मुवी रैंबो से जहां पहले तो रोहित दवन और सिद्दार्थ आनंद इस मुवी की फिल्मिंग अप्रिल दोज़ार चॉविस में शुरू करने वाले थे उसके इस डिसीजन के ऊपर कमेंट्स करके बताना आगे बात करे तो पाई नेट्फलिक्स के ऊपर कपिल शर्मा के शो का ओफिशल ट्रेलर ड्रॉप हो चुका है जिसका नाम है दे ग्रेट इंडियन कपिल शो जो की नेक्स्ट विक 38 मार्च को रात को 8 बजे से नेट्फलि पहले ही हो गए थी पर जब रिलीस का टाइम आया तो इस OTT जायन्ट ने मुवी को अपने प्लेटफॉर्म के ऊपर रिलीस करने से साफ मना कर दिया जिसके बीचे का कारण उन्होंने ये बताया कि प्रोडूसर्स ने इनकम्प्लीट फिल्म सब्मिट की है जिसमें VFX सब स् है कि उन्हें एक Global Project Promise किया गया था लेकिन उन्हें जो मिला है वो किसी स्कूल जाते बच्चे के Science Project जैसा लगता है इसी के साथ OTT प्लेटफॉर्म ने OTT डिल के पैसे भी प्रोडूसर्स को अब तक नहीं दिये है जो कि अपरॉक सतर करोड का Amount है जिसके response में प्रोडूसर् अगली अपनेट आर ही है सलमान खान की दबंग 4 मूवी जहां मूवी को लेकर पहले ऐसे रिपोर्ट आये थे कि जवान के डिरेक्टर एटली को अरबास खान ने अप्रोच किया था मूवी की स्कृप्ट को लिखने के लिए जिसके उपर रिसेंटली अरबास खान की एक स् भाईजां दबंग 4 करेंगे की नहीं करेंगे और उससे बड़ा सवाल आप लोग दबंग 4 के लिए एकसाइटेड हो की नहीं हो कमेंट्स करके बताना नेक्स्ट अप्डेट है राम चरन की मूवी गेम चेंजर से जहां लास्ट विक Amazon Prime वीडियो ने अपने Mumbai इवेंट में रिविल किया था 29 मूवी के OTT राइट्स उन्होंने खरीदे है जिन मेंसे गेम चेंजर भी एक मूवी थी यानि की थियेटर रिलीज के बाद Amazon Prime पर मू नहीं की है इन लोगोंने इसे कहते है मूवी की डिमांड और हाइप हाला कि सुनने में ये आ रहा है कि मूवी का हिंदी वर्जन जीफाव के ओपर आएगा वहीं आगे बात करें रनबिर कपूर की रामायन मूवी से तो फिर से मूवी की कास्ट को लेकर कुछ बाते सामने जहां बताजा ये जा रहा है कि एक्टर रवी दूबे मूवी के अंदर लक्षमन जी का किरदार करने वाले है हाला कि अभी के लिए ये सिर्फ एक रूमर है जिसके उपर ट्रस्ट करना ना करना आपके ओबर है बाकी मैं तो यहीं कहूंगा यार कि मूवी की ऑफिशल करते हैं कि नहीं करते हैं पहले तो यह सवाल है आज का अपना लास्ट अपडेट है अनिल कपूर की नायक मूवी की सिक्वल से जहां ऐस शंकर और अनिल कपूर की नायक को रिलीज हुए 23 साल हो चुके है और मूवी को लोगों ने काफी पसंद किया था मुझे नहीं लगत का सिक्वल बन रहा है जिसको डिरेक्ट कर रहे है मिलन लुथरिया जिन्होंने इससे पहले बादशाह हो और वन सपन टाइम इन मूवई जैसी मूवी को डिरेक्ट किया है अब देखो उस टाइम पर नायक बनी थी तो मूवी ने बहुत सरे लोगों की धोदी खोली थी तो काम अच्छा लगता है तो रोज शाम को साथ बजे बिना नौटिफिकेशन के इनिजार किये आप आजाया करो अपने सिनमा लगर दोस्तों के साथ वीडियो को शेर करना मैं मिलता हूं कल शाम को साथ बजे दिस इस जैस और वाचिंग जैस्ट एक सिनिमा भाई टिक एर जै है एंग